सो हे डिमश्का दोस्तों आप सभी का एक और नी वीडियो में स्वागत है तो यहां पे आर एविलूशन एक्स का एक नया 4.0 का अपडेट आया है रेडमी नोट 7 के लिए जिसके अंदर या धमाकेदार चीजे देखने को मिल जाती है कुछ ऐसी चीजे जिनके लिए यूजर्स मरे जाते हैं मियो आ 11 के अंदर आने के लिए जो की एविलूशन एक्स जो के अंडरोइट 10 के उपर बेस्ट यहां पे 4.0 उन ओफिशल रोम देखने को मलती है इसके अंदर आ गया है तो वो सब फीचर्स के बारे में आज की वीडियो में बात करेंगे उससे पहले आपने अभी तक चैहां को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से नीचे रैट के लगा बटन दबा के कर लो वीडियो बसंद आये तो यार लाइक शेयर करना भूलना मत यार प्लीज भूल जाते हो लोग तो यहां पर देख सकते हूं यह है एविल्यूशन एक्स का एंड्रोइट 10 का अनओफिशल बीटा वर्जिन है फिलहाल यह अभी टेस्टिंग में है और दीरे दीरे इसको ऑफिशल करके आपको इस टेवल वर्जिन में भी देखने को मल जाएगा लेकिन थोड़ा सा टाइम उसमें जाएगा यहां पर मैं बात करा था यार कुछ फीचर्स की जिसके लिए लोग मरे जाते है तो सबसे पहले तो आपको दिखा दूँ कि फुली एंड्रोइट 10 बेस्ट रूम यहां पर देखने को मलती है और काफी स्मूद रूम देखने को मल जाती है रिटरली काफी अच्छी स्मूदनेस के साथ आपको मलती है बहुत सारे कस्टमाइजेशन देखने को मल जाते है इवन पबजी आपका एचडी में फुल एचडी में वर्क करता हुआ मलता है Android 8 के सारे आपको यहाँ पर फीचर्स मिल जाएंगे उसके लावा कुछ एड़िट न्यू फीचर्स भी आपको इसके अंदर देखने को मल जाते है अगर आपको यहाँ पर लाइफ वाल पेपर की कमी थी तो वो भी मल जाते है आपको जिस तरीके के लाइफ वाल पेपर चाहिए सब ही मिल जाएंगे इसके अंदर जो की काफी नए नए भी आए है यह वाला हॉरिजन मेरा पर्सनली अभी फिलहाल का फेवरेट है जिसके अंदर हॉरिजन रहता है होम स्क्रीन भी आपको यहां पर देखने को मिल जाएगी इसमें सारे फंजिशन आपको मिल जाते हैं अभी देख सकतो यार एप ओपनिंग स्पीड कितनी फास्ट है कितनी फास्ट सब चीज यहां पर आपकी ब्राउजिंग हो जाती है तो यह चीज एक काफी अच्छा इस चीज इसके अंदर मिल जाते हैं जो कि आपको लेटेस्ट अपडेट में देखने को मिल गए थे उसे किलावा अगर आपको सेटिंग में लेके चलूं तो यहां पर आपको दिखा दूं पहले बैटरी वगरा भी काफी अच्छी है और डिस्प्ले वगरा में जितने भी अगलग तरीके कि कई सारी मिल जाती है फिलहाल देख सकते हो मैंने यह एंग लॉक वाली लगाई है जो कि परफेक्टली अच्छे से वर्क कर रही है फिंगर परिंट सेंसर वगरा भी काफी अच्छे से इसके अंदर वर्क करता है डाक मोड भी आपको मिल जाएगा विदा इविन आइकन से भी आप यहां पर चेंज कर पाऊगे तो यह तो कुछ कॉमन से फीचर हैं जो कि हमको देखने को मिलते हैं लेकिन अगर हम चले अब यहां पर एविलूशन सेटिंग्स में जिसके अंदर आपको काफी सारे नएन फीचर देखने को मिल जाएंगे सबसे पह का option इसके अंदर मिल जाता है इवेन आप यहां पर केरियर लेवल नेटवर्क सेटिंग यहां पर आपको वाइफाई का नेटवर्क का अकबर कौन सी कितनी स्पीड चल रही है साब चीज आपको यहां पर चैक करने का option मिल जाता है उसे के लावा स्टेटर बार आइकन आइकन भी चेंज कर सकते हो और बैटरी स्टाइल भी काफी अलग-अलग तरीके की आपको इसके अंदर मिल जाती है उसे के लावा old mobile स्टाइल भी आप चेंज करके लगा सकते हो वोल्टी आइकन भी आप यहां पर अलग-अलग तरीके से चेंज कर सकते हो जो की काफी सारे अलग- कोई भी दिक्कत नहीं आएगी अब आज है इसके सबसे धमाकेदार फीचर में जिसके लिए लोग मर सकते हैं मरे जा रहे हैं वो है इसका notification वाला फीचर तो यहां पर देख सकते हो आपको यहां पर notification lighting यानी edge lighting भी अगर हम कहें तो देखने को मलती है यानि screen off lighting भी देखने को मलती है तो यह चीज कफ से ज़ादा पूल feature इसके अंदर होने वाला है तो आप इस notification लाइटिंग को अपना नेबल कर सकते हो उसके बाद जैसे ही कोई नोडिफिकेशन आता है तो स्क्रीन आपकी लाइट अप हो जाती है बैग्राउंड से इस तरीके से लाइट आती है और आप यहां पर कलर भी इसको चेंज कर सकते हो उसे लाव आप ऑल्वेज ऑन भी लगा स करता हूं एक फोन से आपको नोडिफिकेशन दिखाता है तो यहां पर जैसे ही आपके फोन के अंदर अगर कोई नोडिफिकेशन आता है तो यहां पर ब्लू तरीके से लाइट अप होती है और आपको इस तरीके से देखने को मलता है काफ भी ज्यादा कूल लगता है यार आपका AMOLED डिवाइज नहीं है लेकिन तब भी ये वर्क करता हूँ मलता है और काफी अच्छे से आपको देखने को मल जाता है और यार ये आपका हर टाइम आउन भी नहीं रहता है तो इससे आपकी स्क्रीन को भी जादा कुछ खराब ही नहीं होगी लेकिन बैटरी जरूर से ड्रेन होगी अगर आप इसको बार बार आपके में नोडिफिकेशन आता रहा जलता रहा तो वो ड्रेन यहाँ पे हो सकती है तो उस चीज को आप ध्यान रखना उसे किलाब आप ड्यूरेशन कम जादा भी कर सकते हूँ मैंने इस टाइम जादा कर रखा था था कि मैं आपको दिखाबा हूँ वरना बहुत जल्दी यहां के चला जाएगा और पता भी नहीं चलेगा उसे किलाब आपको एज लाइटिंग में कलर भी चेंज करने का फुल टू आप्शन मल जाता है तो जो भी कलर आपका यहां पे हो आप उस कलर को लगा सकते हो जो भी आपका परसनली फेवरेट हो उसको लगा सकते हो इवन आप यहां पे आटो कलर भी लगा सकते हो कि अपने हिसाब से आपका कलर दिखाएगा तो वो चीज का भी ऑप्शन मलता है उसे किलाव आपको और भी काफी सारे option मिलते हैं call notification के LED के कि आपको लगाना है call notification time पे तो वो सब भी मिलता है उसे किलाव आजाए तो यहाँ पर कुछ common customization वाले option देखने को मिलते हैं जो कि हमको और भी roms में देखने को मिल जाते हैं जैसे कि header image है आप battery percentage वगरा change कर सकते हो यहाँ पे quick style layout वगरा change कर पाओगे और यह सब भी change करने का option मिल जाता है उसके लवा power menu में भी आप यहाँ पर customization कर सकते हो gashers भी यहाँ पर चेक कर सकते हो मैं android 10 के gashers use कर रहा हूं swipe to screenshot वगरा का भी option आपको यहाँ पर मिल जाता है जो कि एक काफी अच्छा option है log screen में भी आपको काफी जादा customization देखने को मलता है navigation जैसे कि आप देख सकते हो अगर आपको navigation bar यूज करना है तो कर सकते हो अगर आपको इस तरीके से यूज करना है यह कर सकते हो इसमें भी काफी अच्छा टच दिया हुआ है नया कि आप जो आपको पुल गैशर नीचे एक बटन देखने को मलता है इसको भी आप बंद कर सकते हो अब हटा सकते हो तो इसका भी option यहाँ पर आ गया है तो यह वाला है एड हो रहे हैं इसके अंदर Android 10 के अंदर और कुछ लोगों को यह वाला पिल चाहिए MIUI 11 के अंदर I don't know पता नहीं क्या क्या होता रहता है को इदर से किदर इसे आता है किदर से जाता है और पिल है ठीक है नहीं है तब भी ठीक है लेकिन पिल से थोड़ी सी स्क्रीन का स्प चेंज कर पाऊगे और काफी अच्छी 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 अनिमेशन देखने को मलते हैं और आप देख सकते हो ओपनिंग स्पीड भी कितनी कूल इसकी है साथ बात करूं बैटरी बैकप की तो फिलहाल के लिए एडुकेट है बहुत ही अच्छी बैटरी बैकप नहीं कर पाऊगे पबजी गेमिंग विदाउट एनी प्रॉब्लम तो इस रोम का लिंक भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन में देने की पूरी कोसिस करूंगा आप इसको इसली फ्लैश कर पाऊगे जैसे आप कोई भी अपनी रोम को फ्लैश करते हो और इंज फॉक्स रिकवरी की ह हुई है तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा अगर तब भी आपको कोई भी दिक्कत आती है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रूप को भी जोइन कर सकते हो जहां पर आपको हर चीज का लिंक मिल जाएगा विदाउट एनी प्रॉब्लम और ठैंक्स तो चरंदन भाई आज जो हमारे टीम मेंबर्स हैं और जो की काफी अच्छे से हेल्प करते हैं मेरी मैं हर टाइम नहीं रह पाता हूं टेलीग्राम ग्रूप में मैं नहीं रिप्लाइद दे पाता हूं तो वह करते हैं तो बहुत चीज मुझे अच्छी लगती है तो यह जैसे कि मैंने आपको अल्रेडी दिखा दिया था ग्राफिक्स एजडी हाई आपको देखने को मिल जाती है विदाउट एनी प्रॉब्लम आप इसके अंदर प्ले कर पाऊगे अगर आपको इसी तरीके की और भी वीडियो चाहिए तो प्लीज यार मुझे कमेंट करके बता ना क्योंकि मैं अभी यहां पर मर रहा हूं और भी और भी मरने वाला हूं आई तिंक क्योंकि मैंने गन वन भी चूज नहीं करिया तुरंती मर जा रहा हूं तो फिलाल इस वीडियो में तब तक लिए टेक केर बाई-बाई-बाई-ई-उना नेक्स्ट वीडियो टड़ा मर साले मर अरे साला तीन बार मार दिया मरा नहीं ओके टेक एब बाइब